टोली बनाकर स्मार्ट मीटर उखाड़ कर फेंकेंगे। मैं यानी सड़क से सदन तक लड़ने के लिए हम लोग तैयार हैं, जेल जाने के लिए भी तैयार हैं। बस
पहले के मीटर के अपेक्षा इतना ना ज़्यादा बिल आ रहा है कि सारे लोग रोड पर उतर कर नारा लगा रहे हैं कि स्मार्ट मीटर बंद करो, हटाओ स्मार्ट मीटर।
इसी तरह जिस दिन स्मार्ट मीटर लग जाएगा तो हम लोगों का रिपोर्ट हम लोग सुन रहे हैं, ये स्मार्ट मीटर वो नहीं है, ये स्मार्ट चीटर है। और देश को ले जाएगा तो प्रधानमंत्री सहयोगी नीतीश कुमार या अडानी अंबानी के हाथ में नहीं बेच दिया तो हम लोग एजेंट भी हैं, लेकिन देखेंगे आप।
बिहार में जब से स्मार्ट मीटर लगना चालू हुआ है, कई जगहों पर आपने देखा होगा कि लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो भी लोग हैं सभी लोगों का कहना है कि जब स्मार्ट मीटर पूरे बिहार में लग जाएगा तब बिहार के लोगों के घरों में चोरी होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि स्मार्ट मीटर में लाइट कब कट जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। अगर बिजली का बिल 12 बजे रात को भी आपका समाप्त हो जाएगा तो लाइट कटेगा और 12 बजे के बाद आपके घर में चोरी भी हो सकता है। इन लोगों का कहना है कि अगर स्मार्ट मीटर लगा तो हम लोग जा जा करके घर घर जाकर समझाएंगे और उखाड़ कर फेंकने का भी काम करेंगे। अभी हम लोग लहलादपुर प्रखंड कार्यालय के बाहर है, तमाम लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रमुख साहब है, तमाम गणमान्य नेता है, सभी से बात करने का प्रयास करेंगे। स्मार्ट मीटर का विरोध आरजेडी के तरफ से इतना जोर शोर से क्यों हो रहा है?
हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय तेजस्वी जी ने मुहिम चलाया है कि गलत के खिलाफ मुहिम चलाया गया है, क्योंकि स्मार्ट मीटर गरीबों के शोषण के लिए बनाया गया है, गरीबों के उत्थान के लिए नहीं। इसलिए हमारे नेता ये हर जगह से विरोध प्रदर्शन के लिए हम लोग तैयार हैं। सड़क से लेकर सदन तक जाने का मौका मिलेगा तो जाया जाएगा, लेकिन स्मार्ट मीटर का विरोध किया जाएगा। हमारे पार्टी के तरफ से बड़ा, बहुत बड़ा मुहिम चल रहा है।
इससे कहाँ नुकसान आप लोगों को दिखा है? क्योंकि लगातार सरकार कह रही है कि इससे फायदा है आप लोगों को, किसानों को, मजदूरों को, सरकार यह कह करके लगवा रही है, लेकिन कहाँ नुकसान है थोड़ा सा हमारे आम लोगों को बताइए यहाँ के।
नुकसान और फायदा जहाँ लगा है वहाँ के रिपोर्टिंग के अनुसार हम लोगों को पता है। जहाँ लगा है, जिसका बिल अभी chapra में जहाँ जहाँ लगा है वहाँ वहाँ का रिपोर्टिंग जानिए कि जो 500 का बिल आता था अभी 1500 का बिल आ रहा है। तो जो प्रैक्टिकल में है उसी के आधार पर हम लोग मुहिम चला रहे हैं। अगर मान लीजिए हम लोग उसके फेवर में हो, हो जाएं तो वही हाल हम लोगों का भी होगा, हम लोगों के पब्लिक का, हम लोगों के ग्रामीण जनता का होगा।
देखिए तमाम और भी नेता लोग हैं, सभी लोगों से हम एक एक करके बात करने का प्रयास करेंगे। क्या कुछ कहिएगा जिस तरह से स्मार्ट मीटर लग रहा है, लोग विरोध कर रहे हैं आप लोगों के साथ साथ कई सारे जगहों पर ऐसा देखने को मिला कि जब स्मार्ट मीटर लगाने जा रहे हैं तो लाठियों से मार करके भगाया जा रहा है, किस तरह से विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा आगे?
देखिए, ये स्मार्ट मीटर जो लग रहा है वो गरीबों के खिलाफ है।
है, गरीब को ये चार्ज बेसी बढ़ बढ़ जाएगा, गरीब कहाँ से देगा? दिन भर खटने वाला, मजदूरी करने वाला आदमी का बहुत तकलीफ होगा। इससे हमारे राजद जो है, इस हमारे तेजस्वी यादव हम लोग को नेता जो हैं, इसका विरोध किए हैं और उनके आदेशानुसार हम लोग सड़क पर हम लोग धरना प्रदर्शन किए हैं। अगर नहीं सरकार, बिहार सरकार माना तो हम लोग रोड पर भी उतरेंगे।
सड़कों पर भी प्रदर्शन होगा आगे।
हाँ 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 हाँ।
मदन यादव जी हैं, एक बात बताइए, जिस तरह से आप लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, आप लोग कह रहे हैं कि सड़कों पर जाएंगे, इसके बाद घर घर जाकर के स्मार्ट मीटर उखाड़ने का काम करेंगे, आप लोगों को लगता है कि जिस तरह से आप लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, लोग आप लोगों की बातों को सुनेंगे?
बिहार में 80 परसेंट लोग देहात में रहते हैं और किसानी से बिहार का मुख्य पेशा किसानी है। और बहुत सा ऐसा घर है जहाँ की आप देखिएगा कि जे <coughs> रोजी रोटी का रोज डेली कमाते हैं, डेली खाते हैं। स्मार्ट मीटर का जो समस्या है, स्मार्ट मीटर आप लगा देते हैं, कब ख़त्म हो जाएगा इसकी गारंटी नहीं है। और स्मार्ट मीटर में ये भी होता है कि बारह बजे रात को आपको अगर कट जाएगा तो उसी समय लाइन कट जाएगा, पैसा उड़ा जाएगा। तो बहुत ऐसा घर है जिसमें कि रिचार्ज करने का उन लोगों का कोई व्यवस्था नहीं है। तो बारह बजे रात का कोई आप समझिए कि कहाँ जाएगा रिचार्ज करने के लिए गांव के लोगों। इसलिए हमारे पार्टी का आदेश है कि जो स्मार्ट मीटर को हटाया जाए, जो पहले का मीटर है उसी को हम लोग अथी लगाएं और सरकार इसको हटाए, नहीं तो हम लोग सड़क तक, सड़क से सदन तक इसका विरोध करेंगे।
रामाशीष यादव जी हैं, जो कि साफ तौर पर इनका भाषण आप देखते होंगे, हर जगहों पर जोरदार भाषण होता है और कहीं ना कहीं हमेशा गरीबों के लिए सड़कों पर उतरने का काम करते हैं। एक बात बताइए, जिस तरह से स्मार्ट मीटर लग रहा है, इसको लेकर के विरोध प्रदर्शन आप लोग कर रहे हैं, अगर सरकार नहीं मानी, क्योंकि आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, इसके बाद भी गाँव-गाँव में लग रहा है मीटर, अगर नहीं मानी तो आगे क्या कुछ करेंगे आप लोग?
एगो बात कहे के चाहते रही हम, एगो कहावत बा देहात में, एक लगाई दू पाई। स्मार्ट मीटर जिस दिन लग जाएगा, इस छोटा मोबाइल से रिचार्ज नहीं होगा, बारह होगा, बारह होगा तो अंबानी का होगा, अडानी का होगा, उन्हीं लोग से हम लोग खरीदना पड़ेगा। जिस तरह से हम लोग हर के हैं, दूध से मुंह जल जाता है तो माथा फूंक कर पीना पड़ता है, ये हम लोग देहाती कहावत है। जिस तरह पचास फ्री में वो अडानी जियो का सिम दिया, उसके बाद पचास रुपया के आज नौ सौ रुपया रिचार्ज कर, कर दिया। एको शब्द इस पर केंद्र सरकार चाहे बिहार सरकार नहीं बोल रहा है। क्यों ऐसा हो रहा है? जबकि किसी भी नियम को, किसी भी सामान को सरकार के आदेश अनुसार बढ़ोतरी किया जाता है। इसी तरह जिस दिन स्मार्ट मीटर लग जाएगा तो हम लोगों का रिपोर्ट हम लोग सुन रहे हैं, ये स्मार्ट मीटर वो नहीं है, ये स्मार्ट चीटर है।
और देश को ले जाएगा तो प्रधानमंत्री सहयोगी नीतीश कुमार अडानी अंबानी के हाथ में नहीं बेच दिया तो हम लोग एजेंट भी हैं, लेकिन देखेंगे। आप लोग नवयुवक हो, आप लोग अब देखिएगा कि वो एक दिन गुलाम बनाएगा सबको, अडानी अंबानी का ही राज्य चलेगा, जो साजिश चल रहा है। इसलिए हम लोग स्मार्ट मीटर हमको नहीं चाहिए, हम लोग सीधा मीटर चाहिए जो बिल एक महीना पर दे, हमसे पैसा ले।
अच्छा, एक स्मार्ट मीटर अगर लगता है तो क्या आप लोग ज़्यादा करके, आपने कहा थोड़ा देर पहले हम देख रहे थे काफ़ी देर से, आपने कहा कि उखाड़ने का भी हम लोग काम करते हैं, ऐसा भी क्या किया जाएगा आप लोगों के द्वारा कि ज़्यादा करके उखाड़ के फेंक दीजिएगा?
राष्ट्रीय जनता दल के सभी कार्यकर्ता अपने गांव में टोली बनाकर स्मार्ट मीटर उखाड़ कर फेंकेंगे। मैं यानी सड़क से सदन तक लड़ने के लिए हम लोग तैयार हैं, जेल जाने के लिए भी तैयार हैं। बस।
अब देखिए, स्मार्ट मीटर उखाड़ करके फेंकने का भी काम यहाँ पर बिहार में होगा। अगर स्मार्ट मीटर लग गया तो ये लोग उखाड़ने का भी काम करेंगे। स्टार प्रचारक हैं, मैम से बात करेंगे। मैम, जिस तरह से स्मार्ट मीटर लग रहा है, सर ने कहा कि उखाड़ करके हम लोग फेंकने का भी काम करेंगे, तो कहीं ना कहीं अब बिहार के लोगों को स्मार्ट मीटर से क्या नुकसान है, थोड़ा सा हमारे चैनल के माध्यम से बताइए आप।
देखिए, अभी तक जहाँ भी स्मार्ट मीटर लगा हुआ है वो सारे लोगों सारे लोगों के बीच में हाहाकार मचा हुआ है। इतना ना ज़्यादा पहले के मीटर के अपेक्षा इतना ना ज़्यादा बिल आ रहा है कि सारे लोग रोड पर उतर कर नारा लगा रहे हैं कि स्मार्ट मीटर बंद करो, हटाओ स्मार्ट मीटर। और नरेंद्र मोदी जी पर कैसे लोग विश्वास करेगा आम जनता, जो आज तक जो कहे वो आज तक पूरा नहीं हुआ। उन्होंने कहा था कि नौजवानों को दो करोड़ नौजवानों को रोजगार दूंगा, महंगाई पर कंट्रोल करूंगा, ए, काला धन वापस लाऊंगा। बहुत से योजना उन्होंने लागू किया, एक भी धरातल पर उनका कारगर सिद्ध नहीं हुआ। कैसे लोग विश्वास करेगा? उन्होंने जियो का सिम फ्री में ए, कहा था, आज नौ सौ रुपया में सब चीज, कैसे लोग विश्वास करेगा? सारा लोग ये गरीबों का शोषण करने की एक प्रक्रिया चल रही है। जो हमारी ये पार्टी ही नहीं, पार्टी से जितने लोग हैं बिहार के सारे लोग नाखुश है। काहे किसी भी दल में को लोग क्यों ना हो, सारे लोग कोई कोई चाहेगा कि हम ए, जो हमारा पाँच सौ बिल आता था हम एक हज़ार दें, कोई चाहेगा का किसी पार्टी का कोई हो, कोई पार्टी में है दे लेके अलग बात है, लेकिन सारे लोग भीतर से सारे लोग विरोध कर रहे हैं। और अगर ये स्मार्ट मीटर नहीं हटता है तो सारा लोग बिहार में मोदी जी को ये धरना प्रदर्शन हम लोग बैठे हैं, ये क्या है? वो इतना ना ये उग्र रूप धारण करेगा किसान आंदोलन के जैसा कि उनको वापस करना पड़ेगा, स्मार्ट मीटर को हटाना पड़ेगा। होश में रहे मोदी जी।
स्मार्ट मीटर स्मार्ट मीटर को वापस करना पड़ेगा। देखिए, बहुत ही उग्र प्रदर्शन भी होगा इन लोगों का साफ तौर पर। अजीत कुशवाहा जी हैं, इनसे भी बात करेंगे, प्रखंड अध्यक्ष हैं। क्या कहिएगा, आपके अध्यक्षता में हो रहा है ये सब कुछ, प्रदर्शन कहाँ तक जाएगा? ये लोग कह रहे हैं कि उग्र होगा, हम लोग उखाड़ फुखाड़ फेंक देंगे स्मार्ट मीटर, क्या ये सब होगा आगे चल के?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि गरीबों का बल राष्ट्रीय जनता दल।
पार्टी में, लेकिन स्मार्ट मीटर के खिलाफ कौन?
लालू जी का सोच और तेजस्वी जी का साथ बिहार को बहुत आगे लेके जाने वाला है। देखिए, पार्टी ने सबसे पहले इसका विरोध नहीं किया, सबसे पहले विरोध शुरू हुआ जनता के लेवल से, ये ग्राउंड लेवल से शुरू हुआ था इसका विरोध। और बाद में जब देखिए, कोई भी पार्टी, इतनी बड़ी पार्टी है, मूर्ख नहीं है ये, सही बात है, आपको समझना चाहिए। आप पत्रकार महोदय हैं, आप इसके तह तक जाइए। हम लोग इसका जांच परख करवाने के बाद ही रोड पे उतरे हैं। अभी तो बिल्कुल ही संयमित तरीके से हम लोग इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन अगर पार्टी नहीं मानती है, ये चाचा नहीं मानते हैं अगर, तो इनको तो उखाड़ना, अब इस बार तो उखाड़ना ही है। और सबसे बड़ी बात है कि देखिए, इसमें बहुत सारा ये है कि आपको गरीब तो परेशान होंगे ही होंगे, एक तो ये रोज़गार दे नहीं रहे हैं, ऊपर से रोज़गार छीन भी रहे हैं। कहीं ना कहीं आपको ये भी जानना होगा कि इस मीटर को रीडिंग करने के लिए प्रत्येक पंचायत में दो से तीन बंदे घूमते थे बिजली विभाग के, जो कि वो डेली बेसिस पे ही काम करें या जिस तरह से करें, लेकिन दो तीन आदमी होता था ना, वो उस आदमी का तो ये रोजी रोटी छीन ही रहे हैं। तो कहीं ना कहीं सभी जगह से ये ख़त्म कर रहे हैं, लोगों का रोजगार ख़त्म कर रहे हैं, गरीबों को पीसने का काम कर रहे हैं। तो आपका इस, इसका विरोध जायज़ है, ये विरोध आगे भी निरंतर चलता रहेगा जब तक इसको हटाया नहीं जाए।
तो लगने नहीं दीजिएगा आप लोग कहीं।
बिल्कुल नहीं लगने वाला है, ये कहीं पे भी लगने वाला नहीं है।
देखिए, लहलादपुर प्रखंड कार्यालय के हम लोग बाहर थे और विरोध प्रदर्शन स्मार्ट मीटर का यहाँ ही नहीं पूरे बिहार भर में हो रहा है। और ये तो पार्टी के कुछ लोग हैं, लेकिन पूरे बिहार के लोग स्मार्ट मीटर का विरोध कर रहे हैं। जिन लोगों के घरों में सोचिए कि बिजली बहुत मुश्किल से पहुंचा है, कई सालों के आज़ादी के कई सालों के बाद बिजली पहुंचा है, वो लोग स्मार्ट मीटर का रिचार्ज कैसे करेंगे। और जैसा लोग बता रहे हैं कि दोगुना बिल आ जा रहा है, तीन गुना बिल आ रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि इसका विरोध प्रदर्शन कब तक चलेगा, देखना होगा। क्या ये लोग जब स्मार्ट मीटर अगर सरकार जबरदस्ती लगवा देती है तो क्या उसको उखाड़ फेंकने का भी काम करेंगे। आगे आप लोग बने रहिएगा, आपकी क्या राय है इस स्मार्ट मीटर को लेकर के, इस बात को जरूर बताइएगा। बहुत बहुत आभार, जय हिंद।